तो ये टोटल जो population है ना 100% का सिर्फ 7.30% यानि कि तक्रीबन 8% ही लोग crypto में invest किये हुए है उसके बाद का ये number है गाईज अब आप कहोगे कि वजीर X में list होना कौन सी बड़ी बात है ही गाईज वेलकम अगेज एक बार फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे चैनल में और फिर से आज हम लोग डिसकस करने वाले सिब नोभी यानि कि सिंजा के बारे में सो अपडेट बहुत बढ़ा है गाईज और अपडेट जानने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि कॉंटेंट रिसर्च करने में और बनाने में वीडियो बनाने में बहुत महनत लगता है गाईज एक सब्सक्राइब तो आपके तरफ से बनता है और वीडियो को प्लीज फटा-फट से लाइक कर दीजे दोस्तो जैसा कि पिछले कई वीडियो में मैंने आपसे बताया था कि सिंजा एक बहुत ही मास्टर पीस प्रोजेक्ट है गाईज और इसमें बहुत ही जादा पोटेंसियल है और आने वाले टाइम में ये अपना प्रोजेक्ट कहीं न कहीं अपना रंग दिखाना स्टार्ट करेगा तो आप देख सकते हो ये कितना बुलिश हो चुका है गाईज अगर आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे पिछले 30 मिनट के डेटा को एक घंटा के डेटा को भी अगर आप देखेंगे तो ये लगातार आगे की और बढ़ता ही जा रहा है तो अभी अगर करेंट प्राइस के बारे में बात करें तो करेंट प्राइस में 14.71% का बढ़ोतरी हुआ है मैंने बहुत सारे वीडियो में कहा था कि यह आपको बहुत ही जादा प्राफिट देने वाला है तो अगर आप लोग अगर लाज एमांट में खरीदे होंगे तो अभी आप यहां से प्राफिट रिकवर कर सकते हैं आपको अच्छा खासा प्राफिट देखने को मिला होगा गाईस तो डाट वरी आप यहां पर आपने प्राफिट बनाए तो डेफिनेटली आप यहां से प्राफिट बना करके अब एक्जिट भी कर सकते हैं सो बाद में जब ये वापस डिप में जाएगा तो आप वापस खरी सकते हैं सो इट्स जस्ट पंप एंड टंप के सिचुएशन का फाइदा भी उठा सकते हैं ये पंप जो आपको देखने को मिल रहा है ये किसी वेल के वज़े से नहीं आया है ये सिर्फ बिटमार्ट पे लिस्टिंग के बाद आया है गाईज और कुछ ऐसे पॉजिटिव नियूज है जिसके बाद आपको सिबनोबी में इतना लंबा उच्छाल देखने के लिए मिल रहा है सो अभी मैं एक और पॉजिटिव नियूज के बारे में बात करना चाहूँगा I know कि आप लोग बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड होंगे ये बहुत ही बहतरीन और सबसे बड़ी खुसकवरी है गाईज सिबनोबी का आप रिसेंट एमे की बात करें तो ये 18 जनुरी 2022 को इनका जो एमे हुआ था तो उनका रिकैप में आप यहाँ पर दीख सकते हैं जो सबसे पहला टॉप पे है वो है वजीरेक्स आफ्र रिसीविंग फ्यू रिक्वेस्ट फ्रम इंडियन कॉम्यूनिटी तो जीआ गाईज अगर आप लोग को वजीरेक्स के बारे में पता नहीं है तो फिर बिल्कुल भी मैं कह सकता हूँ इंडियन फैन्स को सभी को पता है कि वजीरेक्स कितना बड़ा एकसेंज है गाईज इंडिया के अंदर तो अगर वजीर X में ये लिस्ट होता है गाईज तो डेफिनेटली ये बहुत ही बड़ा पंप करने वाला है और उसके सामने ये तो कुछ भी पंप नहीं है आप जो देख रहे हैं कुछ भी नहीं है तो आने वाला टाइम एक्तम ही बहतरीन होने वाला है और मैं इसके पीछ लिस्ट होने के बाद से कितना पंप हुआ है तो यहां सिंजा के नजर में कहीं न कहीं वजीर X का भी नाम है तो अब मैं बात करूंगा कि वजीर X पे लिस्टिंग होने के बाद इतना ज़्यादा पंप कैसे मार सकता है गाईज तो आप देखोगे तो ये जो डेटा आप देख रहे हो ये क्रिप्टो करेंसी एक्रॉस दे वर्ल्ड का जो डेटा है इसके बारे में ही मैं बात करने वाला हो और यहां पर आप देख सकते हो कि 300 प्लस मिलियन क्रिप्टो यूजर्स वर्ल्ड वाइड में इसको लेकर के ट्रेट कर रहे है तो आपको बता दे वजीर यूजर्स के साथ में तो आप यह देख सकते हो कि एक बार वजीर एक्स पे लिश्ट हो जाने के बाद सिंजा का क्या यहां पर पर्फॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा अब यहां पर हम बात करते हैं अगर 100 मिलियन के बाद की बात है तो यह टोटल जो पॉपुलिशन ह सिर्फ 7.30% यानि कि तकरीबन 8% ही लोग क्रिप्टो में इन्वेस्ट किये हुए है उसके बाद का यह नंबर है गाईस तो यह परसेंटेज जिस दिन भी अगर 20 के राउंड भी पहुंच जाता है तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि सिंजा यानि कि सिबनोबी का प्राइस क्या हो सकता है इस कितनी जिरो को वाइप कर सकता है अब आप कहोगे कि वजीरेक्स में लिष्ट होना कौन सी बड़ी बात है तो मेरे कई ऐसे फ्रेंड्स है जिनसे मैंने बाते की और मैंने उन्हें कहा कि सिबनोबी पर आप इन्वेस्ट करो तो उन्होंने कहा कि सिबनोब जिनका trust है वजीर X के उपर में तो वजीर X पे एक बार लिस्टेड होने के बाद यहाँ पर definitely काफी ज्यादा users आएंगे और holders भी लगातार बढ़ेंगे तो दोस्तों अगर अभी तक आपने सिंजा को purchase नहीं किया है तो hotbit का link मैं description में दे दूँगा वहाँ से आप hotbit में sign up करके वहाँ पर आप सिंजा यानि कि सिंगनोबी को पहले ही purchase करके रख सकते हैं ताकि एक बार जब वजीर X पे यह list हो जाए तो यहाँ पर काफी ज़्यादा bump देखने को मिलेगा दिन आप वहाँ से फिर dump भी कर सकते हो कोई ज़रूरी नहीं है कि किसी coin को आप लगातार hold किये रहो so it's my honest opinion कि जब आपको profit बनाने का होता है तो profit बना करके आप market छोड़ भी सकते हैं then जब वह dip में जाए तो आप वह आपस उसे purchase कर सकते हैं तो दोस्तों कैसा लगा हमारे यह वीडियो आप हमें नीचे comment section में जरूर बता हैं मिलते हैं next वीडियो में till then take care and bye bye